हेलो फ्रेंड्स नमस्ते सब कैसे हैं आफसा करती मों सब अच्छे होंगे लो फिर लेकर आगई एक और नहीं रेसे भी गोबी मटर की सबजी बहुत ही सीम्पल तरीके से हैं बनाई मैंने मटर गोबी की सबजी देखिए कितना अच्छ लग रहा है आप जरूर एक बार ट्राइ करें चलिए अब बनाते हैं देखिए मैंने हाप के गोबी लिया है इसमें मैंने डंडल भी डाला है उसका गोबी का गोबी बड़े साइज में काट लिये है और मटर है मेरा एक 14 चोटी कट्र से और जो फ्रेस मटर है वो मटर है चलिए बनाते हैं मैंने कडाई में एक चमच्टील डाला था उसमें डाल दिये मैंने एक तेश पत्ता मेरा तेज पेत्ता थोड़ा सा लाल हो जाएगा तब मैं डालूँगे एक दालचीनी एक बड़ी हिलाची डालूँगे और आधा चमच जीरा जीरा हमारा चटक जाएगा अच्छी तरीके से तब हम इसमें एट करेंगे प्याज जो लंबे साइज में मैंने काट के रखा था देखिए लंबे लंबे साइज में मैंने काटा था अब हम इनको हल्का सभून लेंगे जिससे प्याज का कच्चापन दूर हो जाए देखिए ह हमारा हलका सा भून चुका है अलका सा लाल हो गया है अब इसमें हम डालेंगे गूबी गूबी को भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इसी में लिखिए मिक्स हो गया है जब तक हमारा गूबी भून आता है तब तक हम एक पेश्ट तयार कर लेते हैं लसन अद्रक और धनिया पत्ता को हम कूट के तयार कर लेंगे आज इसी को हम डाल कर बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बननेगा हमारी सब्जी आप एक बर जरूर यह कूट के डालें चलिए अब इसमें डालते हल्दी अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक जिसे हमारा गोवी आधा पक जाए गोवी में हमारा अच्छी तरीके से नमक भी चला जाए लेखिए और हम इसको मिक्स करके अच्छी तरीके से थोड़ा भून लेंगे जिसे हमारा गोवी अच्छी तरीके से भून जाए और आधा प लेखिए मैंने मट्रे एट कर दिया अब इसको भी हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे बहुत ही टेस्टी सबजी बना है आप जरूरी बटराय करें रोटी चावल किसी के साथ भी यूज करें बहुत ही अच्छा लगेगा अब इसको हम ढख के पांच मिट पकाएंगे जिससे हमारा कोबी हलका सा पानी छोड़ दे और हमारा मट्र हलका सा सेज जाए देखिए हमारा गोबी पानी छोड़ दिया हलका सा और हमारा मट्र भी कुछ हद तक पक चुका है अब इसमें मैं डालूँगी जो मैंने लसन अद्रक धनिया पत्ता कूट लिया था इसमें हम धनिया पत्ता उपर से नहीं डालेंगे हम आज इसमें ऐसी डाल कर बनाएंगे धनिया पत्ता लिखिए हलका सा हम इसको भूण लेंगे जिससे लसन अद्रक का कच्चा पन थोड़ा सा दूर हो जाए तब इसमें हम एट करेंगे कुछ मसाले देखिए हमारा दो टमाटर मैंने बारिक काट लिया था अब इसको थोड़ी देर हम इसको भूनेंगे ढखकर जिससे हमारा टमाटर हलका सा सौफ्ट हो जाया देखिए पांच मिनिट हो गया है अब इसको हम देख लेंगे हमारा टमाटर देखिए टमाटर गोबी मटर सारे सौफ्ट हो गया है अब इसमें हम मसाला याट करते हैं चलिए देखिए मैंने डेर चमच मसाला लिया है यह मेरे मिक्स मसाले है इसमें मैंने मेरे सभी मसाले मिक्स कर रखे थे यह मैंने एक चमच और नमक लिया क्योंकि हमने पहले भी नमक डाला था गोबी में अब इसमें भी डाल ली आप अ नमक यूज करें मसाला भून लेंगे अब इसमें हल्का सा पानी एड़ करेंगे क्योंकि हमारा मसाला हल्का ससर्पने लगा था थोड़ी देर भून लेंगे हम इसको अच्छी तरीके से अब देखिए हमारा भून को भी पानी छोड़ दिया है और हमारा मसाला भी अच्छी तरीके से भून चुका है अब इसमें थोड़ा सा पानी हम और एड़ करेंगे अब इसको मिक्स कर लेंगे मच्छी तरीके से अगर आप ग्रेवी पसंद है तो आप थोड़ा और पानी डाले हम थोड़ा सा ही पानी डाली हूं और एक खास बात ही इसमें हम मिर्चे उपर से ही काट के डाले क्यूंकि मिर्च का जो तीखा पन है न अस्वाद उसका ऐसे अच्छा लगता है आप एक बर ऐसे बना के जरूर देखें देखें मैंने ढख दिया और पांच मिर्च दस मिट हो गया हमारा देखते हैं सबजी देखें कितना अच्छा लग रहा हमारी घूबी या मतर की सबजी बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने बनाया है अब इसमें हम डालेंगे उपर से आधा चमच गरम मसाला गरम मसाला डालके मच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे फिर इसको धीमियाद में हम 5 मिट और पकाएंगे जिसे हमारा मसाला भी पक जाएगा हलका कोबी कच्छा था वो भी पक जाएगा देखिए 10 मिट हो गया हमारा देखिए सबजी कितना अच्छा लग रहा है बनके हो गया है रेडी हमारी गोबी मटर की सबजी चलिए अब सब करते हैं लिखिए कितना अच्छा लग रहा हमारी गोबी मटर की सबजी आप एक बर जरूर ट्राय करें अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो सस्क्राइब करें अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर कमेंट जरूर करें कर दो, जब जर दो पसंद एरूर बाला लग deux हैं आए तो सस्काी करें